तो अब तक हमने इस playlist में देखा कि भाई अगर हमारे पास इलेक्ट्रिकल फोर्सेस हैं तो उसको हम Electric field के नज़रिए से, के पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं, ठीक है। तो सिमिलरली अगर हमारे पास अभी ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं, फोर्सेस जो मास, मास के कारण प्रोड्यूस होती हैं, जो हमने मैकेनिक्स में देखी थी, ठीक है, अगर हमारे पास ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं उसको भी हम gravitational field के नज़रिए से देख सकते हैं, ठीक है। तो आज हम देखेंगे कि भाई अगर आपके पास gravitational field है उसके लिए अगर आपको Gauss's Law निकालना हो तो वो कैसा दिखेगा, ठीक है। तो gravitational field के लिए Gauss's Law, आप बोलोगे यार ये क्या नया आइटम लेके आ गए हो आप, <laughs> जो Electric field के लिए Gauss's Law पढ़ा था वो समझ में प्रॉपरली आ नहीं रहा, उससे जान छूट नहीं रही, आप एक नया बवाल खड़ा कर रहे हो, ठीक है। तो सही बात रहेगी, शायद आपको ये बुक्स में मिला ना, आपको एग्जाम में भी शायद पूछा ना जाए, ठीक है। तो अगर आपका मकसद खाली एग्ज़ाम पास करने का है तो शायद ये वीडियो आपके लिए काम में नहीं आएगा, आपको इसको वीडियो को देखना भी नहीं चाहिए, बस इस यहीं बंद कर देना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपका, अगर आप क्यूरियस हो, आपको चीज़ें को जानने का शौक है और Gauss's Law को सच में समझने का मन है अगर आपका, तो शायद आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन दे ये वीडियो, ठीक है। तो जब हम बोलते हैं कि भाई ग्रेविटेशनल फोर्सेस को भी आप gravitational field के नज़रिए से, पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं, तो ये कोई खोखली बात नहीं है, वो टाइम पास करने वाली बात बिल्कुल नहीं है। ऐसी बात नहीं है कि भाई जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ रहे थे तो वहाँ पे कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए हमने field का कॉन्सेप्ट लेके आए थे और फ्यूचर में अगर कुछ और पढ़ेंगे तो कुछ और नई आइटम लेके आ जाएंगे, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। Field जो है एक फाउंडेशनल कॉन्सेप्ट है, सेंट्रल कॉन्सेप्ट है, मुद्दे का कॉन्सेप्ट है Physics में, नेचर को समझने के लिए। और यहीं पे नहीं रुकेगा, जब हम फ्यूचर में relativity पढ़ेंगे या क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ेंगे तो field वहाँ पे भी होगा। इसका मतलब शायद थोड़ा चेंज हो, लेकिन field central core concept रहेगा Physics में, ठीक है। तो अगर आप देखो जो Einstein का जो मास्टरपीस था जनरल थ्योरी ऑफ Relativity, वो कहाँ से आया था? Einstein ने जब स्पेशल थ्योरी ऑफ Relativity बनाया, जो पिक्चर नेचर का निकला, वो पिक्चर जो न्यूटन ने पिक्चर बनाया था नेचर का, उसके साथ फिट नहीं हो रहा था प्रॉपरली। प्रॉब्लम वही पुरानी प्रॉब्लम थी, एक्शन एट डिस्टेंस की प्रॉब्लम थी जो हमने Electric field में पढ़ा था, ठीक है। Einstein को लगा कि जो फैराडे का कॉन्सेप्ट है, जो मैक्सवेल और फैराडे ने कॉन्सेप्ट प्रपोज किया field का, कि फोर्सेस field के थ्रू लगती हैं, उसको लगा कि जो इवन जो ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं वो भी gravitational field के थ्रू लग रही हैं, ठीक है। तो जनरली जो जनरल थ्योरी ऑफ Relativity है उसको जोड़ा जाता है कि भाई स्पेस टाइम कर्व करता है उसके साथ, जो सही भी है, लेकिन अगर आप सच में उसके पीछे जाओ तो जो अंडरलाइंग आइडिया है, जो कोर आइडिया उसके पीछे ये था कि भाई Einstein ने जनरल थ्योरी ऑफ Relativity से दो क्वेश्चन को आंसर किया था। पहला कि भाई gravitational field क्या होती है और दूसरा स्पेस क्या होता है। और जो बड़ा आइडिया, जो Einstein की देन, जो बिग आइडिया, वो ये था कि भाई स्पेस ही आपका gravitational field है।
तो अब अगर आपका स्पेस ही ग्रेविटेशनल field है तो उसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि भाई स्पेस भी मूव करता है, बेंड करता है, कर्व करता है। जैसे मैक्सवेल की field जो थी वो मूव करती थी मैक्सवेल की इक्वेशंस के मुताबिक, हमारा स्पेस भी मूव करेगा, कर्व करेगा, और वहीं से स्पेस टाइम कर्व का कॉन्सेप्ट निकला था, ठीक है। तो अभी जनरल थ्योरी ऑफ relativity और मिस्टर गॉस में एक रिश्ता है, ठीक है। और रिश्ता ये है कि भाई जब Einstein को समझ में आ गया कि भाई स्पेस टाइम कर्व होता है, लेकिन उस कर्व को आ, लिखने के लिए उसको एक मैथमेटिकल इक्वेशन चाहिए थी, ठीक है। तो उसमें उसको दिक्कत आ रही थी कि भाई मैथमेटिकल इक्वेशन कहाँ से लेके आए, ठीक है। तो बहुत पहले मिस्टर गॉस ने कर्व्ड ऑब्जेक्ट्स के लिए कुछ इक्वेशंस लिखी थी और उसने अपने चेले को, उनका एक स्टूडेंट था रीमन, उसको बोला था कि भाई तीन डायमेंशनल या फिर उससे ज़्यादा डायमेंशन की ऑब्जेक्ट्स के लिए एक जनरलाइज्ड इक्वेशन लिखो जिसको रीमन कर्वेचर बोलते हैं। और Einstein ने वो रीमन कर्वेचर यूज़ किया था स्पेस टाइम कर्व की इक्वेशन को लिखने के लिए, ठीक है। तो अभी बहुत हो गई इधर उधर की बातें, अभी मुद्दे पे आते हैं, ठीक है। तो अपने को ये मास एम दिया गया है जिसके कारण कुछ ग्रेविटेशनल field जी है। अपने को पता करने का कि भाई इस मास के कारण, इस ग्रेविटेशनल field के कारण Gauss's Law क्या बोलेगा, ठीक है। तो Gauss's Law निकालने के लिए अपने को चाहिए फ्लक्स। इस मास के कारण, इस ग्रेविटेशनल जी field के कारण कितना फ्लक्स पैदा हो रहा है। और फ्लक्स निकालने के लिए अपने को पता है कि भाई अपने को एक गॉसियन सरफेस चाहिए रहेगी जो इस मास को बंद करे, इनक्लोज करे, अपने को एक क्लोज गॉसियन सरफेस चाहिए रहेगी, ठीक है। तो ये वाला केस कौन सा केस होगा? ये केस होगा स्फेरिकल सिमेट्री का केस, ठीक है। तो अगर हम इस मास को बंद करें एक स्फीयर के अंदर तो उसको हम एक गॉसियन सरफेस मान सकते हैं और वही हम करेंगे, ठीक है। तो हमने अभी ये स्फीयर जो सेंटर से आर रेडियस पे है उसको हमने चुना है एज गॉसियन सरफेस, ठीक है। अब हम इसमें से निकालेंगे कि भाई ग्रेविटेशनल फ्लक्स कितना गुजर रहा है और उसको एंड में जनरलाइज कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो इसमें से फ्लक्स कितना गुजरेगा, ग्रेविटेशनल फ्लक्स कितना गुजरेगा, हमने इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कैसे डिफाइन किया था, close integral E dot D S, ठीक है। तो इस केस में जो ग्रेविटेशनल फ्लक्स होगा वो भी वैसा ही होगा, फर्क बस इतना है कि instead of electric field intensity अपने को gravitational field intensity से उसको रिप्लेस करने का, ठीक है। तो हमारे पास जो फ्लक्स होगा, ग्रेविटेशनल फ्लक्स, वो किसके बराबर होगा, जी डॉट डी एस का क्लोज इंटीग्रल। जी यहाँ पे क्या है, gravitational field intensity, ठीक है। तो अब इस जी की वैल्यू क्या होगी, जी की वैल्यू होगी कि भाई किसी एक पॉइंट पे इस मास के कारण, इस मास एम के कारण एक यूनिट मास एम जीरो पे कितनी फोर्स लग रही है। अगर वो एम जीरो आर डिस्टेंस पे है तो जी की वैल्यू क्या होगी, G M one M zero पे आर स्क्वायर और डिवाइड कर दो इसको यूनिट मास से, ठीक है। तो आपके पास जी ग्रेविटेशनल field intensity क्या आ जाएगी, G M divide by R square, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक field की तरह जी भी अगर आप देखो ये one by R square vary करती है, राइट। तो अभी जी की वैल्यू चाहे रेडियस पे डिपेंड करने वाली है, लेकिन किसी एक गिवन रेडियस के लिए इसकी वैल्यू कांस्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो हमारी गॉसियन सरफेस जो हमने चुनी है उसकी हर एक पॉइंट पे जी की वैल्यू क्या होगी, कांस्टेंट होगी।
प्लस जी और जो एरिया वेक्टर हैं वो हर एक पॉइंट पे हमारी गॉसियन सरफेस के केस में रेडियली आउटवर्ड होने वाले हैं, बाहर की तरफ होने वाले हैं, डायरेक्शन सेम होने वाली है, तो थीटा की चिंता करने की जरूरत भी नहीं है हमारे को, ठीक है। तो इस इक्वेशन, इस इंटीग्रल में क्या हो जाएगा, जो आपका जी है वो बाहर आ जाएगा, तो आपको सिर्फ ds का क्लोज इंटीग्रल लेने का है। तो ds का क्लोज इंटीग्रल क्या होगा इस गॉसियन सरफेस के लिए, इसका surface area four pi r square, ठीक है। तो r square r square cancel हो जाएंगे, आपके पास क्या आ जाएगा, फ्लक्स क्या आ जाएगा, four pi capital G into M, ठीक है। तो अभी ये रहा आपका ग्रेविटेशनल फ्लक्स एक क्लोज स्फीयर के थ्रू, ठीक है। तो इवन दो हमने जो रिजल्ट निकाला वो एक स्फीयर के लिए निकाला है, लेकिन हम जनरलाइज कर सकते हैं कि भाई किसी भी क्लोज्ड सरफेस के थ्रू जो ग्रेविटेशनल फ्लक्स होगा आपका वो ये होगा, ठीक है। और रीजंस आर्गूमेंट सेम है जो हमने जब Electric field के लिए हमने Gauss's Law यूज़ किया था, तो जो रीजन हमने वहाँ पे दिए थे सेम रीजन को यूज़ करके हम बोल सकते हैं कि भाई किसी भी क्लोज सरफेस के थ्रू जो ग्रेविटेशनल फ्लक्स होगा वो इतना होगा, ठीक है। तो भाई दो चीज़ें यहाँ पे ध्यान में रखने वाली। पहली बात अगर आप देखो तो जो हमने एक्सप्रेशन निकाली है उसमें फोर कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है और जी कांस्टेंट है। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि भाई क्लोज सरफेस के थ्रू जो ग्रेविटेशनल फ्लक्स है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, उसके अंदर मास कितना है। अगर आप देखो तो Electric field के केस में जो Gauss's Law निकाला था हमने वो भी यही बोला था कि भाई क्लोज सरफेस के थ्रू इलेक्ट्रिक फ्लक्स प्रोपोर्शनल होता है उसके अंदर चार्ज कितना है। यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि भाई अंदर मास कितना है, ग्रेविटेशनल फ्लक्स उसके प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। और रीजन दोनों केसेस में सेम रिजल्ट हमारे पास आ रहा है, वो ये है कि भाई दोनों जो Electric field होती है और जो ग्रेविटेशनल field होती है वो one by r square vary करती है। वो रीजन है कि भाई दोनों केसेस में जो रिजल्ट आ रहा है सेम आ रहा है। और हमने यही बोला था जब हम Gauss's Law Electric field के लिए बात कर रहे थे कि भाई जो Gauss's Law है वो खाली Electric field के लिए एप्लीकेबल नहीं है, वैलिड नहीं है। कोई भी field जो one by r square vary करेगी उसके लिए Gauss's Law वैलिड होगा, ठीक है। और दूसरी बात यह कि भाई जैसे हमने Gauss's Law के वीडियो में बोला था कि भाई जो Gauss's Law है ये अपने को कोई नई इन्फॉर्मेशन नहीं देता, ये अपने को field को देखने का एक डिफरेंट नजरिया, एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू, एक अलग लेंस देता है, ठीक है। और जिस तरह से हमने फ्लक्स को डिफाइन किया हुआ है ये रीज़न है कि Gauss's Law काम करता है और हमारे लिए यूजफुल है। अगर हमने फ्लक्स को किसी और तरीके से डिफाइन किया होता तो शायद Gauss's Law हमारे लिए यूजफुल नहीं होता और शायद ये वैलिड भी नहीं होता, ठीक है। तो होपफुली आज के वीडियो से आपको थोड़ा Gauss's Law के बारे में थोड़ा बेटर पर्सपेक्टिव मिला होगा, थोड़ा समझने में थोड़ी ज़्यादा मदद मिली होगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।